हेलो दोस्तों, हम आज इस वीडियो में सीखेंगे सिंस और फॉर का यूज़ करना। ये दोनों ही टाइम को दर्शाने के लिए यूज़ होते हैं, पर दोनों के यूज़ में क्या डिफरेंस है? हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि सिंस और फॉर का यूज़ हम sentence में कैसे या किस तरह करेंगे, या किस sentence में हम सिंस का यूज़ करेंगे और किस sentence में हम फॉर का use करेंगे, जिसमें हर कोई कंफ्यूज रहता है। तो आपकी कंफ्यूजन आज इस सिंगल वीडियो में क्लियर हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फॉर का यूज़ हम लोग करते हैं एक पीरियड ऑफ टाइम को डिनोट करने के लिए। फॉर का यूज़ हम लोग करते हैं एक पीरियड ऑफ टाइम को डिनोट करने के लिए, जबकि सिंस का यूज़ हम लोग करते हैं एक पॉइंट ऑफ टाइम को डिनोट करने के लिए। सिंस का यूज़ हम लोग किस लिए करते हैं? एक पॉइंट ऑफ टाइम को डिनोट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम लोग देख रहे हैं कि फॉर से हम लोग पीरियड ऑफ टाइम दर्शा रहे हैं तो हम कैसे दर्शाएंगे? एग्जाम्पल्स, फॉर टू आवर्स, दो घंटों के लिए, फॉर टू आवर्स। तो हमने यहाँ पे एक पीरियड ऑफ टाइम दर्शाया है फॉर से। हमारा पीरियड ऑफ टाइम वो क्या था? दो घंटों के लिए, for two hours. Similarly for five years, पाँच सालों के लिए। हमने यहाँ पे पीरियड ऑफ टाइम दर्शाया है, एक फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम जो कि है फॉर फाइव ईयर्स। सिमिलरली हम सिंस का यूज करते हैं एक पॉइंट ऑफ टाइम को दर्शाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, सिंस मंडे, मंडे से, सिंस मंडे हमने पॉइंट ऑफ टाइम को दर्शाया है कि यहाँ पे हमारा क्या है, सिंस मंडे, मंडे से। अब एग्जाम्पल, सिंस द बिगनिंग, शुरू से, सिंस द बिगनिंग मतलब कि शुरू से। सिंस द बिगनिंग जो हम लोग यहाँ पे दर्शा रहे हैं, हम लोग एक पॉइंट ऑफ टाइम दर्शा रहे हैं कि सिंस द बिगनिंग, कब से? बिगनिंग से, सिंस द बिगनिंग। सिमिलरली जैसे कि हम लोग sentence में बोलते हैं कि मैंने कल से कुछ नहीं खाया, मैंने कल से कुछ नहीं खाया, तो हम इसको बोलेंगे I haven't eat anything since yesterday. I haven't eat anything since yesterday, मैंने कल से कुछ नहीं खाया। तो हम लोग यहाँ पे जो एक पॉइंट ऑफ टाइम बता रहे हैं वो हम लोग सिंस से बता रहे हैं। सिंस के बाद हम लोगों ने येस्टरडे बोला, मतलब कि कल से। तो हम लोगों ने कब से नहीं खाया? सिंस येस्टरडे। मैंने कल से कुछ नहीं खाया, मैंने कल से कुछ नहीं खाया, मतलब कि सिंस येस्टरडे। ठीक है। सिमिलरली अगर हम फॉर का यूज करेंगे तो एग्जाम्पल हम दे रहे हैं एक कि मैं तुम्हें एक घंटे से पढ़ा रही हूँ, मैं तुम्हें एक घंटे से पढ़ा रही हूँ। अब हम लोग फॉर का यूज़ करते हैं एक पीरियड ऑफ टाइम को दर्शाने के लिए, तो हम लोग यहाँ पे एक पीरियड ऑफ टाइम को दर्शा रहे हैं। अब वो हमारा पीरियड ऑफ टाइम क्या है? एक घंटा है, जो हम कह रहे हैं कि I have been teaching you for an hour, मैं तुम्हें एक घंटे से पढ़ा रही हूँ।
सो फ्रेंड्स, Since और For में बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है जिससे हमारा sentence बिल्कुल चेंज हो जाता है। जहां Since हमें पॉइंट ऑफ टाइम दर्शाता है तो For हमें पीरियड ऑफ टाइम दर्शाता है। तो अब कंफ्यूज होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है आप इस वीडियो से ज़रूर कुछ सीखेंगे।